हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ एक designer kurti की कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो शेयर करूंगी। तो इसके लिए मैंने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और इसके टॉप पार्ट में मैं लाइनिंग को अटैच करूंगी। तो इसके लिए मैंने लाइनिंग को इस तरह से फोल्ड कर लिया है। बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट मैं दोनों को एक साथ मैं कटिंग करूंगी। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड कर लिया है। टॉप पार्ट की लेंथ में रखूँगी फिफ्टीन इंच और एक इंच मार्जिन में प्लस कर लूँगी। तो सिक्सटीन इंच पे मार्क करके एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। शोल्डर मैंने लिया है सिक्स इंच, आर्म होल मैंने लिया है six point seven five inch. इधर से भी सिक्स इंच पे मार्क करके ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है और इधर से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना है। आपका जितना चेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट लेना है और प्लस डेढ़ इंच मार्जिन, वेस्ट का फोर्थ पार्ट और फ्रंट पार्ट पे मैं डार्ट दूंगी, इसलिए मैं डेढ़ इंच मार्जिन एक्स्ट्रा ले रही हूँ और डेढ़ इंच मार्जिन के लिए। अब ये लाइन को ज्वाइन कर लेना है। और टक्स पॉइंट के लिए मैं ऊपर से 11.5 इंच पे मार्क कर रही हूँ और आपका जितना फुल बस्ट है उसका दसवां भाग लेना है, इस तरह से मार्क करना है। और पॉइंट सेवन फाइव इंच दोनों तरफ मार्क कर रही हूँ डार्ट के लिए। तो इस तरह से डार्ट की मार्किंग कर लेना है और आधा इंच इस तरह से बढ़ा के मैं तिरछे पे इस, इस तरफ आधा इंच का मार्क करके इस तरह से तिरछे में लाइन को ड्रॉ कर लेना है। बैक आर्म होल के लिए 1.25 इंच पे मार्क करना है। मार्क करके बैक आर्म होल को ड्रॉ कर लेना है और पॉइंट सेवन फाइव इंच पे मार्क करना है और आधा इंच भीतर से फ्रंट आर्म होल को ड्रॉ कर लेना है। और फ्रंट पार्ट में बैक पार्ट से आधा इंच मैं कम रखूँगी, तो इसके लिए यहाँ पे इसके ऊपर एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। अब बैक पार्ट से लेके इस तरह से इसको कट कर लेना है। तो मैंने इसको कट कर लिया है। अब बैक पार्ट को साइड पे रखना है और फ्रंट आर्म होल और ये आधा इंच ऊपर का लाइन को कट कर लेना है। तो मैंने इस दोनों को कट कर लिया है। अब यहाँ पे एक कट लगा के सेंटर पे अब फ्रंट पार्ट को साइड पे रखना है और बैक को लेना है और वेस्ट का फोर्थ पार्ट मार्क करना है। और ये फ्रंट बैक पे मैं एक इंच का डार्ट दूंगी और डेढ़ इंच मार्जिन।
अब ये लाइन को ड्रॉ करना है और ये फिटिंग के लाइन से इस तरह से टेप को फोल्ड करके इसके सेंटर पे एक मार्क करना है और सिक्स इंच ऊपर तक दोनों तरफ आधा आधा इंच मार्क करके डार्ट की मार्किंग कर लेना है और इसको कट कर लेना है। अब ये बैक पार्ट फ्रंट पार्ट में मेन फैब्रिक के ऊपर रख के कट करूँगी। तो जितना फैब्रिक इसमें लगेगा उस हिसाब से फैब्रिक को फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके इसके ऊपर फ्रंट पार्ट को रखना है और इसके नीचे बैक पार्ट, और जो फैब्रिक बचेगा उससे मैं स्लीव्स की कटिंग करूँगी। तो इस तरह से इसको सेट करके रखना है, रख के इसको कट करना है। अब मैं इसको कट कर लिया है। तो ये मैंने फ्रंट पार्ट को कट कर लिया है और बैक पार्ट को भी कट कर लिया है और ये नीचे से इतना फैब्रिक बचा है। तो ये फैब्रिक का लेंथ है इलेवन इंच और इसको मैं इस तरह से फोल्ड कर लूँगी दोनों स्लीव्स के लिए और बीच से मैं इसको कट कर लूँगी। तो ये साढ़े पाँच इंच रहेगा। तो मैंने इसको कट कर लिया है और दोनों के सीधे साइड अंदर के तरफ रखना है। तो इस तरह से इसको सेट कर लेना है। दोनों को सीधे साइड को अंदर के तरफ के रख के इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके सेट करना है। अब ऊपर से साढ़े तीन इंच पे मार्क करना है और जितना आपका चेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट लेना है, उसको मार्क करना है और डेढ़ इंच भीतर मार्क करके इस तरह से बैक आर्म होल और फ्रंट आर्म होल को ड्रॉ कर लेना है और स्लीव्स राउंड का आधा मार्क करना है और डेढ़ इंच मार्जिन। अब ये दोनों लाइन को ज्वाइन कर लेना है पॉइंट को और इस तरह से कट कर लेना है। तो मैंने इसको कट कर लिया है और सेंटर पे एक कट लगाना है और इसको खोल के फ्रंट आर्म होल को कट कर लेना है। इस तरह से फ्रंट आर्म होल को कट कर लेना है। इसका लेंथ मैं बाद में इसको बढ़ाऊंगी, तो पहले मैं स्कर्ट पार्ट की कटिंग करूंगी। तो ये जो फैब्रिक जो बचा हुआ है ये पूरे फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में कर लिया है और पूरा फैब्रिक को अच्छे से सही से सेट करके रखना है। तो मेरा टॉप पार्ट का लेंथ है फिफ्टीन इंच और इसके नीचे मैं एट इंच का मैं फ्रिल दूंगी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री इंच। और ये पूरा ड्रेस रेडी होकर होगा फोर्टी एट इंच इसका लेंथ होगा। तो इससे मैं ट्वेंटी थ्री इंच माइनस करने से ये होगा ट्वेंटी फाइव इंच और इसमें मैं एक इंच मार्जिन ऐड करूँगी। तो स्कर्ट का लेंथ मैं लूँगी ट्वेंटी सिक्स इंच। तो ऊपर से मैं ट्वेंटी सिक्स इंच पे मैं मार्क कर लूँगी तो मैं 25 इंच और 26 इंच दोनों दोनों निशान लगा के इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है और इस तरह से इसको कट करना है। तो मैंने इसको कट कर लिया है और ये जो फैब्रिक बचा है इससे मैं फ्रिल बनाऊंगी। तो इस फैब्रिक को मैं इस तरह से डबल फोल्ड कर लूँगी। डबल फोल्ड करने करके इसका लेंथ आ रहा है नाइन इंच। तो ऊपर के तरफ आधा इंच जॉइन के लिए और आधा इंच फोल्डिंग के लिए ये इसको रखना है और इस तरह से बीच से इसको मैं कट कर लूँगी। तभी मैं इसको साइड पे रख रही हूँ और स्कर्ट पार्ट की कटिंग करना है। तो वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और डेढ़ इंच मार्जिन और नीचे की तरफ फैब्रिक जितना है ये पूरा फैब्रिक ही मैं ले ले रही हूँ। और इस तरह से ए शेप में मैं इसको ड्रॉ कर ले रही हूँ और नीचे की तरफ इस तरह से थोड़ा सा गोलाई शेप देके इसको कट कर लेना है। तो मैंने इसको कट कर लिया है। तो इस तरह से स्कर्ट पार्ट को कट करना है। तो इसका एक फोल्ड का घेरा आ रहा है 23 इंच। तो ये डबल करने से ये घेरा आ रहा है 46 इंच। तो ये पूरा kurti बन के रेडी होके ये घेरा आएगा 92 इंच। तो ये जो फ्रिल है, फ्रिल बनाने के लिए जो मैंने फैब्रिक जो एक्स्ट्रा बचा है इसको लेना है और इसको इस तरह से एक बार फोल्ड करके बीच से इसको कट कर लेना है। तो मैंने इसको बीच से कट कर लिया है। तो एक एक फ्रिल का पूरा घेरा इसमें आ रहा है 92 इंच का आ रहा है। तो इस तरह से एक मैं बैक पार्ट में ज्वाइन करूंगी और एक फ्रंट में मैं ज्वाइन करूंगी। तभी मैं इसको साइड पे रखूंगी। और फ्रंट पार्ट का मैं डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने मेन फैब्रिक का ही एक पीस लिया है। ये थ्री इंच चौड़ाई है मैं है और इसके पीछे मैंने पेपर पेस्टिंग को चिपका लिया है। तो इस फैब्रिक के ऊपर मैं पिनटेक्स बनाऊंगी। तो आधा इंच का फोल्ड देके पॉइंट वन पॉइंट एक इंच का मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई लगाना है। फिर थोड़ी सी डोरी में इस तरह से फिर और एक बार आधा इंच का फोल्ड देना है और इसके ऊपर सिलाई लगाना है। तो इस तरह से पिनटेक्स को बना लेना है।
इस तरह से फोल्ड करना है और पॉइंट वन एक पॉइंट का मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई लगाना है। तो इस तरह से पूरे में इस पिनटेक्स को बना लेना है। तो मैंने इसके पूरे ऊपर इसको मैं पिनटेक्स बना लिया है। तो अब टॉप पार्ट को लेना है। तो फ्रंट पार्ट को मैंने लिया है और फ्रंट पार्ट के सेंटर पे एक निशान लगाना है और नेक का लेंथ मैं फ्रंट में रखूँगी साढ़े छः इंच। तो इससे एक इंच ऊपर और एक मार्क करना है। यहाँ से मैं ये पिनटेक्स को यहाँ से रखूँगी और इसको भी इस तरह से फोल्ड करके इसके बीच में भी एक निशान लगा लेना है और दोनों निशान को मिला के इस तरह से रख के इसको सही से सेट करके रखना है और फिर रख के इसके दोनों साइड पे सिलाई लगा लेना है। तो मैंने इसके दोनों साइड पे सिलाई लगा लिया है और इतना जो फैब्रिक जो एक्स्ट्रा है उसको कट कर लेना है। अब इसको नेक को रेडी करना है और इसके दोनों साइड पे ये लेस को मैं अटैच करूँगी। तो मैंने इसके दोनों साइड पे मैंने लेस को अटैच कर लिया है। अब नेक को रेडी करने के लिए मैंने पेपर पेस्टिंग को कट करके मैंने मेन फैब्रिक के ऊपर चिपका लिया है। इस तरह से मैंने इसको आयरन करके इसको चिपका लिया है और नेक की मैंने चौड़ाई रखा है साढ़े तीन इंच और इसका लेंथ मैंने लिया है साढ़े छः इंच और राउंड में मैंने नेक को कट कर लिया है और एक इंच बाहर और एक बार कट करके इसको इसके ऊपर चिपका लिया है। अब मेन फैब्रिक के ऊपर ये लाइनिंग को रखना है और एकदम पेपर पेस्टिंग बराबर इसको सेट करके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। तो मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा लिया है। अब थोड़ा सा मार्जिन रख के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है और नेक के चारों तरफ छोटे छोटे से कट लगाना है। कट लगा के लाइनिंग के फैब्रिक को पूरे पीछे की तरफ पलट लेना है। पलट के इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेना है और मेन फैब्रिक के साथ लाइनिंग को अटैच कर लेना है। तो मैंने इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लिया है और मेन फैब्रिक के साथ मैंने लाइनिंग को अटैच भी कर लिया है और जो मैंने डाट की मार्किंग किया था इसके ऊपर भी मैंने सिलाई लगा लिया है। अब मैं टॉप पार्ट के ऊपर स्कर्ट पार्ट को मैं ज्वाइन करूँगी। तो टॉप पार्ट के नीचे इस तरह से स्कर्ट पार्ट को रखना है और दोनों के सीधे साइड अंदर के तरफ रख के आधा इंच का मार्जिन दे के मैं इसके ऊपर सिलाई लगा लूँगी। इस तरह से सही से रख के सिलाई लगा के इस तरह से ज्वाइन कर लेना है। तो मैंने इसको ज्वाइन कर लिया है।
अब इसके नीचे फ्रिल बनाने से पहले मैं आगे स्लीव्स को रेडी कर लूँगी। तो स्लीव्स के लिए मैंने तीन इंच चौड़ाई में मैंने एक दो स्ट्रिप कट कर लिया है। तो एक स्ट्रिप को लेना है और एक स्लीव्स को मैं ले रही हूँ और स्लीव्स को इसके ऊपर इस तरह से रखना है, दोनों के सीधे साइड अंदर की तरफ रख के आधा इंच का मार्जिन दे के पहले इसके ऊपर सिलाई लगाना है, फिर इसके ऊपर प्रेस स्टिच लगाना है। तो इस तरह से सिलना है और फिर इसके नीचे डबल फोल्ड कर लेना है, बॉटम को डबल फोल्ड कर लेना है स्लीव्स के ऊपर। और जहाँ पे मैंने ये बड़ा है, ये जॉइन किया है, उसके ऊपर मैं ये लेस को इस तरह से अटैच कर लूँगी। तो इस तरह से स्लीव्स को रेडी कर लेना है। तो मैंने इस तरह से स्लीव्स को रेडी कर लिया है। अब फ्रिल को बनाना है। तो ये पूरा फ्रिल को मैंने, ये पूरा फैब्रिक को मैंने खोल लिया है। खोल के फ्रिल बनाना, बनाने के लिए इस तरह से प्लीट बनाना है। इस तरह से छोटे-छोटे प्लीट बना के मैं पहले पिन से सेट कर लूँगी। और इसका एक पार्ट का घेरा आ रहा है नाइन, फोर्टी सिक्स इंच का। मैं इस तरह से प्लीट करके ये नाइन्टी टू इंच फैब्रिक को मैं फोर्टी सिक्स इंच पे मैं इसको इस तरह से बना लूँगी। तो मैंने इस तरह से इसको बना लिया है, ये फ्रिल को मैंने बना लिया है और इसके ऊपर मैंने सिलाई भी लगाया है, बड़े टाके के मैंने एक सिलाई लगा लिया है। अब इसके ऊपर घेरे के ऊपर इस तरह से फ्रिल को रखना है और एक बार चेक कर लेना है कि ये दोनों बराबर है क्या नहीं। अगर कम आएगा तो फ्रिल, प्लीट को थोड़ा खोल लेना है और अगर ज़्यादा आएगा तो दो एक प्लीट बीच में लगा लेना है। तो मेरा एकदम सही आ रहा है। तो अब मैं इसके ऊपर इस तरह से रख के मैं इसको अटैच कर लूँगी। तो इस तरह से रखना है, रख के आधा इंच का मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। तो सिलाई करके इस तरह से जॉइन कर लेना है और फिर इसके ऊपर प्रेस्टीज भी लगाना है। तो इस तरह से मैंने फ्रिल को जॉइन कर लिया है। तो फ्रिल जॉइन होने के बाद ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो ये इस तरह से दिखेगा। अब मैं फ्रंट पार्ट के ऊपर बैक पार्ट को जॉइन कर लूँगी।
तो फ्रंट का जो ये डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन मैंने आपके साथ शेयर किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार देख लीजिएगा। और इसके नीचे भी मैंने फ्रिल को अटैच कर लिया है। अब फ्रंट पार्ट के ऊपर बैक पार्ट को रख के शोल्डर को ज्वाइन कर लेना है। तो मैंने शोल्डर को ज्वाइन कर लिया है। अब इसको फिटिंग के अब स्लीव्स को अटैच करना है। तो स्लीव्स को इस तरह से इसके ऊपर रखना है। फ्रंट के तरफ फ्रंट को ज्वाइन करना है और बैक आर्म होल के तरफ बैक को ज्वाइन करना है। तो इस तरह से स्लीव्स को अटैच कर लेना है। तो इस तरह से मैंने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अब इसको पीछे की तरफ घुमा के फिटिंग की मार्किंग कर लेना है। तो इस तरह से इसके ऊपर मार्किंग करना है, स्लीव्स की मार्किंग करना है, चेस्ट की मार्किंग करना है और इस तरह से निशान लगा लेना है और इसके ऊपर ही सिलाई लगाना है। और ये सिलाई इस तरह से करके पूरे नीचे के तरफ इस तरह से पूरे नीचे के तरफ ले जाना है। इस तरह से पूरे ज्वाइन करना है और यहाँ तक इसको ज्वाइन कर लेना है पहले, फिर बॉटम को फोल्ड करना है। तो ये है इसका फाइनल लुक। और ये बनने के बाद ये ड्रेस बहुत ही सुंदर हुआ है और इसका फिटिंग भी बहुत सुंदर आया है। तो फ्रेंड्स, आप एक बार ये ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.